चलिए दोस्तों, सुबह की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हाजिर हूँ आपका दोस्त अमर। और सबसे पहले हम आपको ले चलते हैं इसरो के पास। इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। दोस्तों, इसरो के यहाँ से एक बड़ी खबर आ रही है। इसरो चला एक कदम और आगे। हाँ दोस्तों, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन चला एक कदम और आगे। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा की तर्ज पर रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल यानी आरएलवी का करेगा निर्माण। दोस्तों, जो भारतीय स्पेस एजेंसी है वह नासा की तर्ज पर रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल का निर्माण करेगा। यानी जो हमारे लॉन्च व्हीकल परीक्षण के दौरान ख़राब हो जाते थे, उनका दोबारा से रीयूज रीयूज करेगा। और इससे होगा क्या फ़ायदा? इससे दो फ़ायदे होंगे। एक तो जो हमारे लॉन्च व्हीकल की लागत है वो लागत कम होगी, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक जो कचरा है वह कम होगा। तो अब चूँकि बात इसरो की हो रही है तो हम देख लेंगे इसरो की स्थापना हुई थी अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में और इस समय अध्यक्ष हैं A S Kiran Kumar. A S Kiran Kumar इस समय इसरो के वर्तमान अध्यक्ष हैं। तो ये सब चीज़ें पॉइंट याद करिए, किए रहिएगा और ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो चलिए फिर रुख करते हैं अगली खबर की तरफ। कहाँ से आ रहा है अगला खबर? अगली खबर भारतीय सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। हाँ दोस्तों, भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा अब और नहीं होंगे शाहीन बाग। यानी भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा जो शाहीन बाग की घटना थी उसे दोबारा नहीं दोहराया जाएगा। सार्वजनिक सार्वजनिक जगहों पर अनिश्चित काल तक धरना प्रदर्शन नहीं चलेगा। जस्टिस संजय कौल की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा है कि सार्वजनिक तौर पर, सार्वजनिक जगहों पर अनिश्चित काल तक धरना नहीं चल सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संविधान विरोध का अधिकार देता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि समूह या वर्ग समाज के कर्तव्यों को भूल जाए। तो ये बातें सामने आई हैं और चलिए आपको बताते हैं कि पूरा वाकया क्या था। देखिए, बात ये था कि शाहीन बाग दिल्ली स्थित एनआरसी और सीएए के विरोध में धरना प्रदर्शन चालू हो गया था, जो करीब करीब सौ दिन से ज़्यादा दिन तक भी चला। तो इसमें सामान्य लोगों को बहुत परेशानी हुई। बाद में कोरोना संक्रमण के कारण जब दिल्ली में धारा 144 लागू हो गया तो इसके बाद इन प्रदर्शनकारियों को यहाँ से हटा दिया गया।
तो ये तो दोस्तों, जब न्याय व्यवस्था की बात ही उठ गई है तो आपको बताते हैं, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1950 को। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना से पहले ही हमारे देश में अंग्रेजों के शासनकाल में ही, यानी अठारह में ही तीन हाई कोर्टों की स्थापना हुई थी, जो कलकत्ता, मद्रास और मुंबई में। कलकत्ता, मद्रास और मुंबई में हाई कोर्ट की स्थापना अठारह में हुई थी। तभी से भारतीय न्यायालयों की स्थापनाओं का दौर शुरू हो गया। तो दोस्तों, ये जानकारी और वर्तमान में सीजीआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं जस्टिस बोबडे। तो ये ध्यान रखिएगा, जस्टिस बोबडे और वे सैंतालीसवें फोर्टी सेवेंथ नंबर के भारतीय सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। तो इस बात को जरूर याद करिएगा, ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो अब रुख करेंगे फिर से अगली खबर की तरफ, देखते हैं कहाँ से है। तो अगली खबर है नोबेल प्राइज से। स्वीडन स्थित संस्था नोबेल प्राइज की घोषणा कर दी कर दी है। जैसा कि आपको पता ही है, भौतिकी का नोबेल प्राइज दिया जा चुका है। अब बात हो रही है रसायन के क्षेत्र में नोबेल प्राइज। तो रसायन के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया है दो लोगों को, इमैनुएल शारोपीतिये इमैनुअल शारोपीतिये जो फ्रांस की हैं और जेनिफर डॉडना जो अमेरिका की हैं। इन दोनों लोगों को रसायन के क्षेत्र का नोबेल प्राइज दिया गया है। इन्होंने genetic genetic seizure genetic seizure में काम किया है। अब ये जेनेटिक सीजर क्या होता है? जेनेटिक सीजर दोस्तों वही चीज़ है, डीएनए में बदलाव कर गंभीर बीमारियों का इलाज, यानी ये आ, व्यक्ति या जानवर के डीएनए में बदलाव करके जो गंभीर बीमारियां होती हैं जैसे कैंसर, उसका इलाज करने में सक्षम तकनीक की इन्होंने खोज की। तो बहुत ही बड़ा ये वरदान हो जाएगा अपने इस मानव समाज के लिए। तो इसी कारण इन्हें नोबेल का प्राइज़ दिया जा रहा है। तो आपको पता ही है कि नोबेल प्राइज़ 1901 से दिया जा रहा है। तो नोबेल की थोड़ी सी कहानी आपको बता देते हैं कि नोबेल में मैडम क्यूरी एकमात्र ऐसी रही हैं महिलाओं में जिन्हें दो बार नोबेल अलग-अलग विषयों में दिया गया है। 1903 में उन्हें रेडियो एक्टिवता की खोज के लिए दिया गया था, जो फिजिक्स का सब्जेक्ट है, यानी फिजिक्स में दिया गया था। और 1911 में रेडियम की खोज के लिए, रेडियम की खोज के लिए मैडम क्यूरी को 1911 में दिया गया था, जो केमिस्ट्री से संबंधित है। तो ये रही मैडम क्यूरी की उपलब्धता।
तो आप इन सब बातों को ध्यान से रखिएगा, नाम इनके याद रखिए रखिएगा, इमैनुअल शरापोतिये और जेनिफर डोडना। इमैनुअल शरापोतिये फ्रांसीसी। अगली खबर भारतीय वायुसेना दिवस, भारतीय वायुसेना से है। भारतीय वायुसेना ने मनाया अपना अट्ठासीवां स्थापना दिवस। दोस्तों 1920 में स्थापना हुई थी भारतीय वायुसेना की और तब से लेकर भारतीय वायुसेना दिन रात चौगुनी उन्नति ही करता जा रहा है और भारतीय वायु को सुरक्षित किए हुए है, भारतीय वायु सीमा को सुरक्षित किए हुए है। तो बात करते हैं इस समय जो जनरल चीफ हैं वो हैं वायु से वायुसेना के, वो हैं R K S Bhadauria. R K S Bhadauria साहब इसके चीफ एयर मार्शल हैं। और बता दें कि भारतीय वायुसेना में जो नए नए लड़ाकू विमान शामिल हुए हैं, उन नए लड़ाकू विमानों में हम बात कर लेते हैं तो आपको पूरी खबर देते हैं नए नए जो लड़ाकू विमान शामिल हुए हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे MiG twenty nine. MiG twenty nine इसे वायुसेना में बाज भी कहा जाता है। इसे वायुसेना में बाज भी कहा जाता है। यह टू इंजन विमान है। यह सिंगल और ट्वेल्व सीटर दोनों वेरिएंट में आता है, यानी इसको एक सैनिक भी चला सकता है, दो सैनिक भी चला सकते हैं। इसकी जो स्पीड है वो है 2445 किमी इसकी स्पीड है। इसमें एंटी शिप मिसाइल छोड़ी जा सकती है और इसमें 500 500 किलो के दो बम गिराए जा सकते हैं इससे। अब ये हुआ कि भाई भारतीय सेना में कब का मिशन हुआ, यानी कब शामिल हुआ भारतीय वायुसेना में, तो 1985 में इसको जगह मिली भारतीय वायुसेना में। अमेरिका के एस फिफ्टीन और एफ सिक्सटीन जेट जहाज़ों के जवाब में इसको लाया गया था, जेट जेट विमानों के जवाब में इसको लाया गया था। और यह मिग ट्वेंटी नाइन आप जानते हैं रूस से लाया गया है। तो अब देखते हैं इसने क्या काम किया। कारगिल युद्ध के हीरो, यानी जो मिग ट्वेंटी नाइन है वह कारगिल युद्ध में भारत का साथ दिया। कारगिल युद्ध में मिग ट्वेंटी नाइन ने बखूबी अपने काम को अंजाम दिया। ठीक, अब देखते हैं अगली खबर। दोस्तों मिग ट्वेंटी नाइन के बाद हम बात करेंगे मिराज 2000। तो मिराज 2000 की अब हम बात करेंगे तो इसकी अधिकतम स्पीड दो हज़ार चार सौ पंचानवे किमी प्रति घंटा है और सिंगल सीटर या सिंगल सिंगल इंजन विमान है, यानी सिंगल सीटर। तो दोस्तों, मिराज भारतीय वायुसेना में कब कमीशन हुआ, इसको बताते हैं। मिराज भारतीय वायुसेना में 1985 में कमीशन हुआ और एफ़ सिक्सटीन लड़ाकू विमान के जवाब में भारत भारत ने उन्नीस सौ बयासी में 40 मिराज 2000 फाइटर जेट खरीदे थे। अब क्या रही इसकी भूमिका? सर्जिकल स्ट्राइक में योगदान। 1999 में कारगिल की जंग में इसका एक बड़ा योगदान रहा है और वहीं पुलवामा में सीआरपीएफ काफिले पर हमले के बाद मिराज 2000 से ही बालाघाट, बालाकोट, सॉरी, बालाकोट स्ट्राइक किया गया था। Thank you. दोस्तों, अब बात करेंगे राफेल की। राफेल, इसे तूफान के नाम से भी जाना जाता है और इसकी जो अधिकतम स्पीड है 2130 किमी प्रति घंटा और इसकी मारक क्षमता 3700 किमी प्रति घंटा है। तो 10 सितंबर 2020 को इंडियन एयरफोर्स में इसे शामिल किया गया है। दोस्तों, अब बात करेंगे Sukhoi thirty M K I. Sukhoi thirty M K I यह फाइटर जेट हवा से हवा और हवा से ज़मीन पर हमला करने में सक्षम है। अधिकतम स्पीड 2500 किलोमीटर प्रति घंटा है। यह टू सीटर और टू इंजन विमान है। इस विमान में ब्रह्मोस मिसाइल भी लगाई गई है, जिससे इसकी मारक क्षमता बढ़ जाती है। कब हुआ शामिल? यह साल उन्नीस सौ संतानवे रूस में, रूस से भारत लाया गया। और दोस्तों, इसे जुलाई 2020 में 12 नए सुखोई 30 विमानों का ऑर्डर भी दिया गया है। दोस्तों, आगे बात करेंगे MiG 21 Bison. MiG 21 Bison दुनिया का पहला सुपरसोनिक यानी ध्वनि की गति से तेज उड़ने वाला लड़ाकू विमान है। इसे वायुसेना की रीढ़ भी कहा जाता था। यह सिंगल सीटर सिंगल इंजन विमान है। 2230 किलोमीटर यानी 2230 किमी प्रति घंटा इसकी अधिकतम स्पीड थी। कब हुआ यह शामिल? यानी यह भारत में साल 1961 में मिग 21 को पहली बार खरीदा गया था। 1964 में यह वायुसेना में शामिल। 1971 की जंग में पाक को चटाई धूल। हाँ दोस्तों, यह दुनिया का सबसे मशहूर लड़ाकू विमान है। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान की जो जंग हुई थी, इस लड़ाकू विमान ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सन 2019 में मिग 21 विमान से ही विंग कमांडर अभिनंदन ने पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन फाइटर जेट को मार गिराया था। तो दोस्तों, इसी के साथ ही अच्छी क्लास समाप्त होती है। अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।